हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel my coaching classes में। सो, आज हम सीखने वाले हैं कि excel में किसी भी नंबर का स्क्वायर कैसे करते हैं, ठीक है। सो, चलिए सीखते हैं। सबसे पहले मैं बता देती हूँ कि हमारे पास स्क्वायर करने के दो तरीके हैं, एक तो है सिंपल, ठीक है, दूसरा है फंक्शन के थ्रू। सबसे पहले करते हैं सिंपल। सिंपल कैसे करेंगे? सबसे पहले इक्वल लगाना है, जिस भी नंबर का स्क्वायर करना है उसको सिलेक्ट कर लीजिए। तो इसको सिलेक्ट किया हमने, यहाँ पे वन का हमें स्क्वायर करना है, इसको सिलेक्ट किया, ठीक है, मल्टीप्लाई, फिर उसी नंबर को दोबारा सिलेक्ट कर लीजिए एंड एंटर प्रेस कर दीजिए, ठीक है। अब इस फॉर्मूले को आप नीचे तक कॉपी कर दीजिए। आप देख सकते हैं कि सबका क्या हो गया, यहाँ पे स्क्वायर हो चुका है। तो ये हमारा पहला तरीका था स्क्वायर करने का। दूसरा तरीका देखते हैं, इसको डिलीट करते हैं। सबसे पहले डिलीट किया। अब अब जो हमारा दूसरा तरीका है वो क्या है, फंक्शन के थ्रू है, ठीक है। सो इक्वल पावर फंक्शन का हम यूज़ करेंगे यहाँ पे, ठीक है। नंबर, नंबर में उस नंबर को लेना है जिसका हमें स्क्वायर करना है। तो यहाँ पे हमने नंबर ले लिया, ठीक है, कॉमा लगाया। अब पावर, पावर डिपेंड करेगा कि आपको स्क्वायर करना है उस नंबर का या फिर क्यूब। तो अगर अगर, अगर आपको स्क्वायर करना है तो टू का यूज़ करेंगे और अगर आपको क्यूब करना है तो थ्री। तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, स्क्वायर करना है इसका, तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पे टू सेलेक्ट करूँगी एंड इसको ब्रैकेट क्लोज किया एंड एंटर प्रेस कर दिया और फिर इसको, इस फॉर्मूले को नीचे तक कॉपी कर दीजिए, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या हो गया, इसका स्क्वायर हो गया सभी नंबर्स का। सो ये दो तरीके थे हमारे पास स्क्वायर करने के। सो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और पसंद आए तो please like share subscribe my channel.